लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
Take post, take post, one eighty पे घुमाओ।
सर, एक कंटेनर दिख रहा है नॉर्मल फिशिंग एरिया से बाहर। ये सस्पेक्ट है, कोई एक्टिविटी कर रहा है और तेजी से आगे बढ़ रहा है।
अरियाल विजुअल सर्विलेंस से पता लगवाओ।
Roger sir. Charlie three two one, एक सस्पेक्ट को स्पॉट किया गया है ईस्ट कोस्ट के एक सौ अस्सी डिग्रीज पे, सेवनटीन ज़ीरो थ्री। जल्दी से पता लगाइए ये कौन है।
C R I coach data, this is one seven zero three. हम वहां जाकर आपको इंफॉर्मेशन भेजते हैं।
सर मुझे लगता है कि शायद मुझे उस तरफ कुछ दिख रहा है, वहां कुछ तो जरूर है।
हाँ, तुम ठीक कह रहे हो। C R I coach, this is data one seven zero three, target confirm at wooden board. हम साउथ ईस्ट की ओर जा रहे हैं, स्पीड है वन टू। ऐसा लग रहा है कि ये इलीगल इमिग्रेंट्स हैं।
हाँ रॉजर,
जवानों सावधान, हमें शक है कि हमारे करीब एक संदेहजनक स्टीमर आ रही है, इसलिए हमें बोटिंग ऑपरेशन चलाना होगा। आप तैयार हैं?
Yes sir. उस तरह।
ऑपरेशन के लिए तैयार हो जाओ।
सावधान हो जाइए, मैं बांग्लादेश नौवाहिनी हेलीकॉप्टर से बोल रहा हूँ। आप लोगों की गतिविधि संदेहजनक लग रही है। हम आपको आगाह कर रहे हैं। हमारी नेवी टीम ने आप लोगों को चारों ओर से घेर लिया है। आगे की सूचना ना मिलने तक आप लोगों को यहीं रुकने का ऑर्डर दिया जाता है।
आप सबको दिख रहा होगा कि बांग्लादेश नेवी के एक तत्पर टीम ने समंदर के बीच से ह्यूमन ट्रैफिकिंग वालों के एक स्टीमर को अपने कब्जे में ले लिया है और उस स्टीमर से महिलाएं, पुरुष और बच्चों समेत करीब डेढ़ सौ लोगों को उन्होंने रेस्क्यू किया है। गरीब और मजलूम लोगों को विदेशों में नौकरी दिलाने की लालच दिखाकर उनकी तस्करी करने का नजारा हमने पहले भी देखा है। समंदर के बीच में ले जाकर उनमें से कईयों के पेट काटकर उन्हें फेंक दिया जाता है। ऐसे खतरनाक मंजर हम आज तक नहीं भुला पाए हैं, वो हमारी जहन में है। और ना जाने कितनी माओं की गोद सुनी होंगी और ना जाने कितने पिता आंसू बहाएंगे। आज पूरा देश ये सवाल उठा रहा है। टेटना पुल से अखिल पोद्दार।
हाल ही में हुए ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हादसों से जनता टूट गई है। सरकार भी चिंतित है। इंस्पेक्टर जनरल के साथ बाकी सभी लोगों की सलाह लेकर सरकार ने ऑलरेडी तीन प्रमुख मेंबर्स की एक anti human trafficking investigating committee बना ली है। तीन मेंबर्स की बनी इस इन्वेस्टिगेटिंग कमेटी में चेयरमैन बनाया गया है हमारे रिटायर्ड बहादुर वीर मुक्ति योद्धा असद चौधरी को। बाकी दो मेंबर्स हैं।
सर, जो लोग ह्यूमन ट्रैफिकिंग के मास्टरमाइंड हैं, क्या उनका कुछ पता चला?
तहकीकात पूरी होने तक मैं कुछ नहीं बता सकता।
जो लोग नाव में हैं, खुद को कानून के हवाले कर दें। पुलिस ने तुम्हें घेर लिया है।
लेकिन मैं वादा करता हूं कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग से जुड़े किसी भी शख्स को हम नहीं छोड़ेंगे।
आगे बढ़ो।
ये लो पैसे।
पुलिस ने तुम लोगों को चारों ओर से घेर लिया है। खुद को पुलिस के हवाले कर दो, वरना हमें मजबूरन तुम लोगों पे अटैक करना होगा।
सर, आपकी इन्वेस्टिगेशन कहां तक पहुंची?
सर प्लीज बताइए सर।
मास्टरमाइंड कौन है?
देखिए, मास्टरमाइंड चाहे जो भी हो, टॉप टू बॉटम हर एक को हम गिरफ्तार जरूर करेंगे।
सर, आपको लगातार जान से मारने की धमकी दी जा रही है। हम आपके लिए पुलिस प्रोटेक्शन।
No need. अगली मीटिंग कब है?
पौने बारह बजे सर, हाई अथॉरिटीज के साथ।
मूव।
रेडियो न्यूज निन्यानवे पॉइंट पाँच एफ एम की तरफ से अब तक की खास खबरें। एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग कमेटी के चेयरमैन असद चौधरी के आदेश से देश के अलग अलग हिस्सों में आर ए एफ पुलिस और बी डी का ज्वाइंट अभियान शुरू हो गया है। प्रशासन द्वारा ऐसी कार्रवाई अगर चलती रहे तो बहुत जल्द हम इस रैकेट को जड़ से खत्म कर पाएंगे।
ओए, इसे मारने से पहले इसकी शक्ल तो देख लो।
अरे बाप रे, मर गया। सर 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 छोड़ दीजिए मुझे, जाने दीजिए मुझे सर, मुझे माफ कर दीजिए सर, मुझे माफ कर दीजिए, मुझसे गलती हो गई सर, छोड़ दीजिए।
तुम कौन हो young man?
Sir, A C Shaan, department के यंग ऑफिसर्स में से one of the best multi talented officer. तेज दिमाग और जांबाज हौसले का बेहद यूनिक कॉम्बिनेशन है सर।
अब तक खून, डकैती, बलात्कार के करीब पचास केस की जांच करके अपराधियों को गिरफ्तार करवाया है सर। इसके अलावा पिछले साल आतंकवादियों को पकड़ने पर बहादुरी पुरस्कार भी मिला है उसे।
May I come in sir?
अंदर आओ SHAAN।
Thank you sir. सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम अस्सलाम।
सर, इसे मैंने ही भेजा था आपकी शैडो सिक्योरिटी बना के, क्योंकि मुझे शक था कि आप पर हमला हो सकता है।
पर आपको लिंक कहां से मिला?
सर मैं आपको कुछ दिखाता हूं। पहला विक्टिम अमनुल्लाह। ह्यूमन ट्रैफिकिंग के बारे में सबसे पहले हमें अमनुल्लाह ने ही इंफॉर्मेशन दी थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पिछले सात दिनों से अमनुल्लाह लापता है। Next, Queens man power agency के owner mister Razak Mirza. Human trafficking से जुड़े हुए जितने भी छोटे छोटे रूट्स हैं वो सारी टेक्निकल इंफॉर्मेशन हमें रजाक मिर्जा साहब ने दी थी और तीन दिन पहले उन्हीं के ऑफिस के बाहर उनकी लाश मिली।
My God.
ठीक इसी तरह से एम ए करीम, सैफुल शाहीन, महमूदुल्लाह मानू, इनमें से हर कोई पिछले एक महीने में रहस्यमय हालातों में मारे जा चुके हैं। इन सब के बीच एक कनेक्टिंग पॉइंट है सर। इनमें से हर एक इंसान बांग्लादेश में ह्यूमन ट्रैफिकिंग के खिलाफ पब्लिक अवेयरनेस के लिए काम कर रहे थे।
क्या मतलब है इसका? तुम कहना चाहते हो कि वॉस्को ग्रुप हर कीमत पर उनकी आइडेंटिटी छुपा कर रखना चाहता है?
वॉस्को ग्रुप, ये लोग कौन है?
साउथ ईस्ट एशिया का सबसे बड़ा human trafficking gang. Bangladesh, Bharat, Myanmar से लेकर के मलेशिया, थाईलैंड के साथ आसपास के कई देशों में ये अपनी एक्टिविटी कर रहे हैं। इनके बिजनेस का मॉडल भी बहुत आसान है। छोटे देशों से खरीदो और बड़े देशों में बेच दो। ये अरबों डॉलर का बिजनेस है। सुनो, तुम लोगों को सीधा हिसाब बताता हूं। मलेशिया भेजने के लिए ये लोग बांग्लादेशियों से कम से कम बीस हजार रुपए लेते हैं और हर एक स्टीमर में कम से कम सौ लोगों को बिठाते हैं और साल में कम से कम दो सौ से दो सौ बीस बोट्स टेटना से म्यांमार के समुद्र के इलाके से ये लोग मलेशिया तक भेज देते हैं और इस तरह से ये साल में पचास से साठ करोड़ कमाते हैं।
लेकिन सर मेरा एक सवाल है। मैं मानता हूं कि यह बहुत बड़ी रकम है, लेकिन क्या यह रकम इतनी बड़ी है कि इतना बड़ा रिस्क उठाया जा सके?
यह रकम बस यहीं तक सीमित नहीं रहती। इन सारे के सारे बदकिस्मत लोगों को बेच दिया जाता है थाईलैंड, वियतनाम के बॉर्डर के इलाकों में। वो इन लोगों के लंग्स, किडनी, आंखें, लीवर सब कुछ ब्लैक मार्केट में बेच देते हैं और ये सब बेचकर वॉस्को ग्रुप कई करोड़ डॉलर कमा रहे हैं।
सर, ये लोग तो देश के दुश्मन हैं और इंसानियत के भी।
बेशक हमें अब पता लगाना होगा कि बांग्लादेश में वॉस्को ग्रुप की ओर से कौन लोग काम कर रहे हैं।
हम्म सर
सर क्या अपडेट है?
सर पूरी रात मॉनिटर किया, पहले दो घंटे तो सही था, उसके बाद इसका पागलपन शुरू हो गया। इतना चिल्लाए कि कान फट जाए, लेकिन कुछ बताया नहीं सर।
तो फिर जिंदा रखने से क्या फायदा होगा?
हाँ?
तुझे क्या लग रहा है कि तू बाल बाल बच गया? मेरा निशाना कभी मिस नहीं होता। अब भी बकेगा या फिर अपना टैलेंट दिखाऊं?
मुझे कुछ भी नहीं पता है सर, खुदा की कसम खा के कह रहा हूँ, यकीन कीजिए मेरा। उनके साथ मैं ईमेल के जरिए बात करता हूँ सर। उन लोगों ने पूरी तैयारी कर ली है, फुल अरेंजमेंट किया। असद साहब को वो लोग मार डालेंगे सर।
फरमान।
जी सर।
जीप निकालो।
Okay sir.
Stop the music, stop the music, stop the music. आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, हम सभी पुलिस वाले हैं। आप लोगों की सेफ्टी के लिए इस प्रोग्राम को बीच में छोड़कर जाने के लिए आप लोगों से गुजारिश कर रहे हैं। प्लीज आप सभी इस तरफ जो गेट है वहां से एग्जिट कर लीजिए प्लीज।
चलो भाई।
Thank you so much. ध्यान से जाइए। Hurry up fast. Thank you, thank you. Hey you stop, don't move.
सर, इस लड़की के पैरों के नीचे प्रेशर प्लेट बॉम्ब है।
हाँ,
हम दो बॉम्ब डिफ्यूज कर चुके हैं, लेकिन ये एक्टिव हो गया है। इस समय इसे डिफ्यूज करना पॉसिबल नहीं है। अगर ये हट गई तो ब्लास्ट हो जाएगा।
ये मुझे हैंडल करने दो। मूव।
क्या चल रहा है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा।
ए, don't move. कुछ नहीं होगा तुम्हें, रिलैक्स। ओके?
लेकिन उन्होंने कहा कि मेरे पैरों के नीचे बॉम्ब है।
मैंने तुमसे कहा ना, कुछ नहीं होगा तुम्हें। तुम भरोसा रखो और मेरी तरफ देखती रहो। हम्म हम्म
प्लीज, मैं मरना नहीं चाहती, प्लीज मुझे बचा लीजिए।
तुम्हें कुछ नहीं होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, मेरी तरफ देखती रहो बस। हम्म हम्म मेरी आंखों में देखो। Relax, relax.
बाएं देखो, अब ऊपर देखो। ठीक है।
डॉक्टर साहब, मेरी बेटी कुछ बोल नहीं रही, क्या हुआ इसे?
बहुत बड़ा शौक लगा है, कुछ देर आराम करने दीजिए, ठीक हो जाएगी।
हमने मामला सुलझा लिया, फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। किसी को कुछ नुकसान नहीं पहुंचा है। सबकी जान सुरक्षित है,
Can I come in?
हाँ बेटा, आओ आओ अंदर आओ।
किसी को कोई चोट नहीं पहुंची। बट अनफॉर्चुनेटली एक प्रेशर प्लेट बॉम्ब डिफ्यूज नहीं हो पाया, इसलिए हमें ऐसा स्टेप लेना पड़ा। इस हादसे में जो सिंगर फंस गई थी, अब वो सेफ है और ठीक। कैसी हो तुम? डॉक्टर, ये ठीक तो है ना?
फिलहाल तो ठीक ही है, लेकिन जो शौक लगा है उससे बाहर निकलने में थोड़ा समय लगेगा।
मैं घर जाना चाहती हूँ,
क्या
घर जाना चाहती हूँ, प्लीज।
घर चलोगी? पता है अभी वक्त क्या हो रहा है? बहुत रात हो गई है।
मैडम, आप चाहे तो हम अपनी गाड़ी में आप दोनों को घर ड्रॉप कर सकते हैं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, आ, आ,
नहीं रहने दो, तुम लोग इतनी तकलीफ उठा के आए हो।
नहीं नहीं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम चल सकते हैं।
Thank you.
Welcome.
माँ,
हाँ?
माँ आपको कुछ हुआ तो नहीं ना?
नहीं नहीं बेटा, हमें कुछ नहीं हुआ है। तुम यहाँ कब आए?
माँ वो मैं दो घंटे पहले ही आ गया था। घर में ताला देखा तो बाहर ही वेट कर रहा था। माँ मैंने सुना कि रिया के म्यूजिक प्रोग्राम में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था। रिया तुम ठीक तो हो ना?
जी मोतिन भाई, ठीक हूँ। माँ, मैं अंदर जाती हूँ।
हम्म
आंटी अब हम चलते हैं।
हम्म
ओके
आओ तुमसे मिलवा दूं। ये है मोतीन, रिया के अब्बू के दोस्त का बेटा। ढाका में आता है तो मेरे यहाँ रुकता है, मुझसे गाना सीखता है।
हेलो,
ये मेरे बेटे जैसा ही है।
राइट।
और ये है एसी shaan. आज अगर ये ना होता तो मेरी रिया शायद घर ही ना लौट पाती। इसने अपनी जिंदगी दांव पर लगाकर रिया की जान बचाई है।
अरे नहीं नहीं आंटी, ये तो हमारी ड्यूटी है।
Sir thank you, thank you sir. आज आपने हमें जिंदगी भर के लिए कर्जदार बना दिया है।
It's okay, it's okay, relax, it's okay. कहा ना, ये हमारी ड्यूटी का हिस्सा है।
हम्म
आंटी रात बहुत हो गई है, चलिए अब हम चलते हैं।
हम्म
ओके, अस्सलाम वालेकुम, you take care, ठीक है?
अच्छा ठीक है,
हाँ thank you.
madam सलाम।
ठीक है।
आ जाओ,
माँ चलिए।
तुमने कुछ खाया भी नहीं होगा।
जी माँ बहुत भूख लगी है।
पुलिस स्टेशन चलो।
Sir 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 sir.
वाह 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 वाह! पूरा दिन चोर डकैतों को पकड़ता रहता है मेरा पुलिस बेटा, लेकिन रात के बारह बजे अपने ही घर में चोरों की तरह घुस रहा है। वाह, जवाब नहीं, बहुत खूब, तारीफ तो बनती है बेटा। ए नालायक कहीं के,
मां नालायक मत कहो।
तो फिर क्या कहूँ? तुझे पैदा करके मैंने कोई पाप कर दिया है क्या, जो तू हर पल मुझे ऐसे परेशान करता है?
अब मैंने ऐसा क्या कर दिया?
क्या किया मतलब? हाँ, इतना बड़ा हादसा हो गया और तूने मुझे एक कॉल करना भी जरूरी नहीं समझा। और तुझे फोन करने की तो कोई गुंजाइश ही नहीं होती, मोबाइल को भी बंद करके रखा है।
माँ प्लीज आप झूठ मत कहिए, झूठ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता। किसने कहा कि मेरा फोन बंद था? मेरा फोन पूरा दिन ऑन था।
चेक कर, अपना मोबाइल चेक कर।
मैं बोल रहा हूं ना कि आपसे ऑन था।
क्या हुआ, मोबाइल खो गया या फिर चोरी हो गया?
मां मेरा मोबाइल कौन चोरी करेगा? किसी में इतनी हिम्मत है नहीं।
अच्छा, पुलिस वालों के घर चोरी नहीं होती क्या? ए, तेरे माथे पर लिखा हुआ है कि तू पुलिस है। हाँ, हमेशा तो सिविल ड्रेस में घूमता है।
मुझसे गलती हो गई मां कि मैं घर वापस आ गया, मुझे माफ कर दो।
नहीं, माफ नहीं करूंगी।
अपना फोन दो।
क्यों चाहिए?
मां फोन दीजिए, मैं ऑफिस में कॉल करके पूछता हूं, शायद वहीं फोन छूट गया होगा। प्लीज
ले। अब हर रात तेरे लिए खाना बनाकर मैं और इंतजार नहीं कर सकती। मेरे लिए बहू ले आ।
माँ, sorry.
Police वाले क्या शादी नहीं करते? तेरे डिपार्टमेंट के सभी लोग क्या बैचलर हैं? वो घर नहीं बसाते?
Sugar?
No sugar sir, thanks.
बड़े हेल्थ कॉन्शियस हो।
बिल्कुल हो सर,
गुड। मुझे ये कॉफी शॉप बहुत पसंद है, यहाँ की कॉफी बहुत अच्छी होती है।
thank you जी।
वास्को ग्रुप का जो नेटवर्क है वो हमारे देश के हर बंदरगाहों में फैल चुका है और इसके पीछे हमारे ग्रामीण इलाकों के कुछ बड़े लोगों का हाथ है।
हम्म
ये लोग अनपढ़ लोगों को बहला फुसलाकर, झूठे सपनों की उम्मीद जगाकर ह्यूमन ट्रैफिकिंग वालों के हवाले कर देते हैं।
सर, मिलन से मिली इंफॉर्मेशन के मुताबिक हमने गांव के कई लोगों से बात की है, लेकिन कोई कुछ नहीं कहना चाहता है। यह बहुत मुश्किल काम है सर,
यह काम मुश्किल नहीं है, तुम्हारा तरीका गलत है।
तो हमें क्या करना चाहिए?
सबसे पहले हमें उनका भरोसा जीतना होगा और याद रखना, इस ह्यूमन ट्रैफिकिंग का मेन ट्रांजिट पॉइंट ढाका है।
जी।
तुम एक काम करो, ढाका पे कंसंट्रेट करो, ग्रामीण इलाकों को मैं संभालता हूं। हम्म
श्योर सर। अगर आपको बुरा ना लगे तो एक बात कह सकता हूं?
हाँ बोलो।
दो बार अटैक हो चुका है और तीसरी बार भी हो सकता है। और तो और आप उनकी लिस्ट में सबसे टॉप पे हो।
SHAAN, तुम्हारी और मेरी जिंदगी से कई गुना ज्यादा जरूरी है हमारे देश के लोगों की सुरक्षा।
जी।
और एक बात याद रखना, डरपोक मरते हैं बार बार और बहादुर मरते हैं एक बार।
कॉफी सच में बहुत अच्छी है sir.
Thank you.
Thank you.
Sir.
<laughs>
क्या हुआ, तुम यहां क्यों आए हो?
Sir Milan.
अपराधी को उतारो। Oh God, shit.
Strange, ये किस मेटल का बना है?
स्पेशल क्रोमियम अलॉय, बहुत ही हार्ड ब्लेड है सर। थाई अंडरवर्ल्ड में इस तरह के वेपन बहुत यूज किए जाते हैं, लेकिन हमारे देश में बहुत रेयर है। सर, ये रिंग रोड के सी सी टी वी फुटेज से आपको सब पता चल जाएगा। ये देखिए।
पर उन लोगों ने गाड़ी के बाहर से ये कैसे जान लिया कि मिलन गाड़ी के किस तरफ बैठा है?
यही मैं भी सोच रहा हूं सर। मुझे लगता है इन लोगों ने किसी तरह के एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज किया है। मुझे यकीन है अगर हम फोर्स के सारे पावर्स का इस्तेमाल करें तो हम उन्हें ढूंढ निकालेंगे।
SHAAN, तुम एक स्पेशल टास्क फोर्स बनाओ। देश के सबसे एफिशिएंट यंग ऑफिसर्स में से चुनो और इसका हिस्सा बनाओ, ताकि तुम लोग देश के हर एक हिस्से में ऑपरेशन चला सको। व्यवस्था मैं करूंगा।
Sure sir.
ठीक है, तुम जा सकते हो।
सर।
सर, सर, सर आपका मोबाइल ऑन हो गया है।
फरमान, मैं बहरा नहीं हूं। हाँ?
हाँ सर, हमारे ऑफिस के आसपास कहीं पर।
आसपास कहीं मतलब कहाँ हुआ?
ये लीजिए सर, देखिए सर।
तुम यहां? Any problem?
अंदर आके कहूं?
प्लीज।
बैठिए।
तुम यहां क्यों खड़े हो?
जी,
तुमसे नहीं कहा तुम बैठो। तुम जाओ, जाकर देखो कि फोन कहाँ है।
जी सर।
शायद इसकी जरूरत नहीं होगी। आपका फोन प्लीज।
आपके पास कैसे?
वो कल आप लोगों के जाने के बाद ये फोन मोतिन भाई को मिला था, शायद आपकी जेब से गिर गया था।
चाय पीना चाहोगी?
चाय।
मिल्क और रॉ?
आ, रॉ?
फरमान।
जी सर।
मैडम के लिए एक ब्लैक टी ले आओ।
Okay sir.
नहीं नहीं नहीं, मिल्क।
मिल्क
मिल्क वाली।
Milk.
Milk sir, milk.
हम्म
आ, mobile के वॉलपेपर पे एक औरत के साथ आपकी तस्वीर है, मेरे ख्याल से वो आपकी माँ है, राइट?
हम्म।
ओह, वो बहुत सुंदर है, मुझे बहुत अच्छी लगी, बहुत स्वीट है।
Thanks. तुम्हारी तबीयत कैसी है?
आ, हाँ, पहले से बेटर हूँ।
और तुम्हारी मम्मी?
माँ भी ठीक है, बहुत अच्छी है।
हम्म।
Milk sir, milk.
Thank you.
Welcome.
आ, अगर आप बुरा ना माने तो क्या एक बात पूछूं?
पूछिए।
आपको डर नहीं लगता
किस बात का?
यूं जान की परवाह ना करते हुए दूसरों की मदद के लिए आगे बढ़ना?
देखिए, बहादुर मरते हैं एक बार और डरपोक बार बार। मैं एक ही बार मरना चाहता हूं।
और घर वालों का क्या?
घर वालों में तो बस मां ही है, वो खुद भी पुलिस ऑफिसर की वाइफ थी।
इसका मतलब शादी नहीं हुई है?
Excuse me?
अ, अ, नहीं नहीं, दरअसल जाने से पहले माँ ने कहा था कि आपका फोन नंबर ले लूं। अ, नहीं, अगर कभी जरूरत पड़े इसीलिए।
Sorry, I am so sorry, I am so sorry, sorry. तो क्या अब मैं चलूं?
हम्म रिया,
हाँ,
thank you,
thank you. Oh, phone, you are most welcome.
संभल के जाइएगा।
प्यार का मारा दिल ये बेचा, फंस गया बेचारा।
सर को मोबाइल दे आई?
अब हाँ दे दिया, लेकिन तुम यहाँ कैसे?
आ, मैं तुम्हें लेने आया हूँ रिया। दरअसल तुम्हारी तबीयत भी ठीक नहीं है और ऊपर से माँ भी।
रुको रुको, क्या मैंने तुम्हें यहाँ आने के लिए कहा था?
नहीं नहीं कहा, लेकिन ये तो मेरा फर्ज है ना।
किसने कहा ये तुम्हारा फर्ज है? तुम्हारा हद से ज्यादा केयर करना भी ना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता।
रिया, मैं डॉक्टर जाहिद बोल रहा हूँ। आपको अभी के अभी अस्पताल आना होगा। मैंने पहले भी कहा था और अब भी कह रहा हूँ, आपकी माँ का इलाज जल्द से जल्द शुरू करना होगा। इनका थ्रोट कैंसर अब भी प्राइमरी स्टेज पर है। छह महीनों के अंदर पूरी तरह ठीक हो सकती है, लेकिन इनका इलाज एक्सपेंसिव है।
इतने पैसे आएंगे कहाँ से?
क्या कह रही हो माँ? हमारी दुकान में इतने सारे पैसे पड़े हैं, वो कब काम आएंगे?
सुमन पैसे नहीं देगा।
क्या सुमन पैसे नहीं देगा? दुकान मेरे पापा की है और सुमन ने कॉन्ट्रैक्ट पेपर पे साइन किया तो पैसे देने ही होंगे ना।
मैं हाल ही में गई थी एक दिन सुमन से मिलने। उसने मुझसे बहुत बुरा बर्ताव किया।
क्या?
उसने कहा कि मुझे एक फूटी कौड़ी भी नहीं देगा।
कैसे नहीं देगा?
उसका बाप भी पैसे देगा और मैं उससे पैसे वसूल करूंगी।
माँ, माँ, सलाम वालेकुम माँ। लीजिए, यह पांच लाख रुपए। मेरे गांव में एक जमीन थी, उसे मैंने बेच दिया। इसे आप रखिए।
इतने पैसे तुम मुझे क्यों दे रहे हो?
आपका इलाज करवाना है ना? रिया, ये पैसे रखो और जितनी जल्दी हो सके माँ का इलाज शुरू करवा दो।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता मोतीन। मैं तुम्हारे मैं तुम्हारे पैसों से अपना इलाज नहीं करवा पाऊंगी बेटा।
आज अगर आपका बेटा होता तो क्या वो आपके लिए ऐसा नहीं करता? और मैं तो मैं तो आपके बेटे होने का फर्ज निभा रहा हूं माँ।
देखो, मेरे कहने का वो मतलब नहीं था। मेरे इलाज के लिए जमीन बेचकर तुम पैसे ले आए, ये बात मुझे अच्छी नहीं लगी।
मेरी माँ नहीं है, आप ही को माँ कह के बुलाता हूं। अगर आपके लिए मैं कुछ नहीं कर पाया तो फिर ये सब।
मोतीन भाई, माँ के इलाज के लिए पैसों का इंतजाम मैं कर लूंगी, तुम बिल्कुल फिक्र मत करो। और वैसे भी तुम भी तो हमारे फैमिली जैसे हो, अगर कभी जरूरत पड़ी तो मैं खुद मांग लूंगी।
सच में?
हाँ हाँ जरूर लूंगी, भला क्यों नहीं लूंगी।
मोतीन बड़ा ही सीधा साधा सा लड़का है। बिना जाने बिना कुछ कहे अपनी जमीन बेचकर पैसे ले आया मेरा इलाज करवाने के लिए। <laughs> और दूसरी ओर वो सीडी सुमन, जिस पर मैंने इतना भरोसा किया, मैंने कभी मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि वो हमारे साथ कोई बेईमानी करेगा।
पैसे नहीं दूंगा। क्या कर लेगी? पुलिस में कंप्लेन करेगी? हाँ, गुंडे ले आएगी? हम्म, जा, जो कर सकते कर ले।
क्या करूंगी? मैं मीडिया के पास जाऊंगी और जरूरत पड़े तो सोशल मीडिया में तेरी सारी करतूतें वायरल कर दूंगी।
हे, हे। <laughs> ओए लड़की, तुझे पता है, अगर मैं चाहूं तो इसी वक्त इस ऑफिस के अंदर ही <laughs> तुझे निकल सकता हूं।
चुप, एकदम चुप, बदतमीजी मत कर और कान खोल कर सुन ले। मैं तुझे चौबीस घंटे की मोहलत देती हूँ। अगर चौबीस घंटे के अंदर हमें हमारा पैसा नहीं मिला तो तुम्हारे ऑफिस को ताला लगवाने का इंतजाम मैं करूंगी।
हाँ?
पैसे नहीं दूंगा। क्या कर लेगी? पुलिस में कंप्लेन करेगी? हाँ? हे या!
बॉस बॉस, उस लड़की ने आपके साथ हुई बातों का वीडियो बना लिया है।
क्या बोला तू?
हाँ बॉस, मैंने खुद देखा।
अनीश, कहाँ है तू?
ये याद रखना कि जिससे दौड़ना नहीं आता वो दुश्मन की गोली का सबसे इजी टारगेट होता है। So once you are in, you can't stop running. Got it? Excuse me.
Please please.
Thank you
Sir, आ, आ, आप एकदम सही वक्त पर आ गए। आप नहीं आए होते तो पता नहीं क्या होता। शुक्रिया सर।
मोतिन भाई, तुम्हारा भी बहुत बहुत शुक्रिया। कितना बुरा बर्ताव करती हूँ मैं तुम्हारे साथ, फिर भी मुझे बचाने के लिए तुम यहाँ आए।
अरे छोड़ो ये सब बातें, अभी चलो, तुम्हें लेट हो रहा होगा। आज तो तुम्हारा म्यूजिक प्रोग्राम है ना, भूल गई क्या? चलो चलो।
नहीं नहीं, मैं भूली नहीं, लेकिन मैं जाऊंगी कैसे? ऑलरेडी इतनी देर हो चुकी है।
रुको सर, क्या आप रिया को ड्रॉप कर देंगे प्लीज?
हम्म,
नहीं तो इसे प्रोग्राम मिस करना पड़ेगा। प्लीज
नहीं नहीं, कोई जरूरत नहीं, मैं अकेली चली जाऊंगी, नो प्रॉब्लम।
बैठो
जी
बैठो।
बैठो।
तुम कंफर्टेबल तो हो ना?
जी हाँ।
मुझे पकड़ के बैठो।
Thank you.
Most welcome. Riya,
Oh.
thank you.
कैसे पैसे? कुछ याद नहीं आ रहा है क्या? एक बात जान ले तू, मेरे पास ना याददाश्त को बढ़ाने की दवाई है। आज अगर मुझे मेरा पैसा नहीं मिलता है ना, तो कल तुझे ऐसी दवाई पिलाऊंगा कि तेरी सात पुश्तें आकर पैसे दे जाएगी।
मिस्टर सुमन, याददाश्त बढ़ाने की दवाई आप खुद क्यों नहीं खा लेते हैं? बहुत से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे।
मतलब?
मतलब ये कि रिया सिकदार ने आपके नाम की कंप्लेंट लिखवाई है। आपने उनके पंद्रह लाख वापस करने से इनकार कर दिया है। वो चाहे तो केस भी कर सकती हैं, लेकिन उन्हें इन झंझट में फंसना नहीं है।
हाँ, <laughs> सब झूठ है। मैंने कभी किसी से पैसे नहीं लिए हैं। पैसे नहीं दूंगा, क्या कर लेगी? पता है, एक बात बताता हूं, मैंने ना तुम्हारे पैसे खा लिए, हजम कर लिए पंद्रह लाख रुपए। <laughs>
कुछ याद आया?
भलाई चाहते हो तो पैसे अभी लौटा दो, नहीं तो आपकी दवाई आप ही को खिला देंगे।
वाह, बहुत बढ़िया। किस थाने से आए हो? फिलहाल आप ये रख लीजिए, और भी दे सकता हूं। <laughs> देखा ना, लाइन पे आ गया। मत मारो मुझे, मत मारो, मैं सारे पैसे दे दूंगा।
हेलो
मिस्टर सुमन याद रखना आज रात को ही सबको डिस्पैच करना होगा, ठीक है?
जी, जी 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 बॉस, सब तैयार है, सब तैयार है बॉस।
सब तैयार है ना? और ध्यान रखना, पुलिस के आदमी चारों तरफ फैले हुए हैं।
सब तैयार है ना?
जी बॉस।
सब लोग आ गए ना?
जी बॉस, वो सभी आ गए हैं। आप कहें तो मैं सभी को लेकर निकलता हूं।
उन लोगों को समझा दिया ना? अंदर कोई पूछे तो क्या जवाब देना है?
जी बॉस, सब कुछ समझा दिया है।
Very good. देखो जरा चौकन्ने रहना, डी बी पुलिस, आर ए एफ सब बहुत एक्टिव हैं। पकड़े गए तो खैर नहीं। एयरपोर्ट में घुसने के बाद से ही मुझे जानकारी देते रहना।
आ, आ, ओ ओके बॉस, रखता हूं बॉस। चलो जल्दी अंदर बैठो। हम्म, चलो गाड़ी निकालो।
Hands up, you are under arrest.
sir Suman, तुम्हारा एक ग्रुप तस्करी के दौरान पुलिस के हाथों पकड़ा गया।
क्या कह रहे हो बॉस?
तुम संभल के रहना, अगर उन लोगों ने तुम्हारा नाम बता दिया तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी।
Okay boss, okay. अरे यार।
हेलो, वालेकुम अस्सलाम।
सर अस्सलाम वालेकुम। सर आप बिजी हैं?
नहीं बोलो शान।
सर पिछले दो दिनों में एयरपोर्ट के साथ बाकी जितने भी ट्रांजिट पॉइंट्स हैं वहां अपनी विजिलेंस बढ़ाकर हमने कई ग्रुप्स को पकड़ा है।
वंडरफुल।
ढाका में भी तलाशी जारी है और कई फेक एजेंसीज हमारी नजर में है।
जो लोग पकड़े गए हैं उन्होंने कुछ बताया?
अब तक तो नहीं सर, लेकिन हमारी कोशिश जारी है।
Well done my boy.
Thank you sir, मैं आपको खबर देता रहूंगा।
मैं सोचती हूँ पल पल तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ हर पल।
नहीं, ये नहीं, इसके साथ जोड़ी नहीं जमेगी। ये वाली देखो, ये वाली, हाँ ये।
ये लड़की तो डॉक्टर है, दिन रात अस्पताल में मरीजों के साथ मसरूफ रहेगी। आपको बहू से सेवा नहीं मिलेगी।
तो क्या हुआ, डॉक्टर बहू होगी तो अच्छा है ना।
आ, हम्म,
हम्म, इस लड़की को तो डांस और गाना भी आता है, अच्छा है।
हम्म, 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 आ, आ, हम्म,
मोती भाई, क्या बात है, आप ऐसे क्यों कर रहे हैं?
कुछ नहीं, शान बेटा अभी आएगा तो नहीं ना?
उसके आने का कोई टाइम थोड़े ही है। लेकिन आ, आप ये क्यों पूछ रहे हैं मोती भाई?
नहीं, देखिए पहले से ही मुझे दिल की बीमारी है और पुलिस को देखते ही मेरे दिल का दर्द बढ़ जाता है।
मर गया। या अल्लाह, आज तो मुझे बचा ले। या अल्लाह रहम कर।
अस्सलाम वालेकुम,
वालेकुम अस्सलाम बेटा।
कैसे हैं आप?
अच्छा हूँ, बहुत अच्छा हूँ।
गुड, प्लीज बैठिए ना। माँ, मुझे बहुत भूख लगी है।
हाँ, चूड़ी तो बहुत अच्छी रहेगी।
माँ,
हाँ हाँ, तू फ्रेश हो ले, मैं अभी खाना लगाने को कहती हूँ।
ओके, दो मिनट में आया। ओके।
ओके।
अरे मौलवी जी बैठिए बैठिए, आराम से बैठिए।
मोती भाई, इस लड़की के साथ shaan की जोड़ी अच्छी लगेगी ना? हाँ?
नहीं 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 नहीं। अच्छा मैडम, आपके बेटे को किसी लड़की से इश्क है क्या?
धत, क्या बात कर रहे हैं, इसे तो ड्यूटी से ही फुर्सत नहीं मिलती, तो इश्क क्या करेगा?
मुझे चालीस साल हो गए इस धंधे में। कौन इश्क करता है और कौन नहीं, ये मुझसे बेहतर कोई भी नहीं बता सकता। अच्छा मैडम, क्या वो फिर से आएंगे?
हाँ, आ भी सकता है।
अच्छा तो मैं अब चलता हूँ मैडम, सलाम अलैकुम।
कह रहे हैं मेरे बेटे को इश्क हुआ है। ये कब हुआ और किससे हुआ? चावल लेकर आ।
जी।
हम्म,
जी।
अपने भैया से जाकर के कि फ्रेश होकर खाना खा ले, ठीक है?
जी।
हम्म।
भाईजान, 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 ओ भाईजान,
हम्म,
मैडम ने कहा है कि फ्रेश होकर खाना खा लीजिए।
मैं सोचती हूँ पल पल तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ हर पल।
माँ,
बहुत पसंद हो मुझे, वजह मत पूछना, मालूम नहीं मुझे।
माँ,
ख्वाहिश इतनी है कि कुछ ऐसा मेरा नसीब हो,
माँ, अरे मेरा फोन दो।
वक्त चाहे जैसा भी हो।
ये लड़की कौन है?
वो उस दिन मैंने जिसे बॉम्ब ब्लास्ट में बचाया था ना, वो वही लड़की है।
हाँ। ओह अच्छा अच्छा, लेकिन इस लड़की ने तुम्हें इतनी प्यार भरी शायरी बोलकर क्यों भेजी है बेटा?
अरे शायरी तो शायरी होती है, इसमें प्यार कहां से नजर आ रहा है आपको? लाओ मेरा फोन मुझे वापस दो।
आ, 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 अरे देखो तो, आ, जो मैं चाहती थी वही हो गया।
माँ नहीं, माँ।
रिया ने कॉल किया है। हेलो, तुम्हारी शायरी सुनी, बहुत अच्छे बोल हैं।
अच्छा बेटा, तुम अपना एड्रेस बताओ जरा। आ, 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 और और घर का नंबर?
चार नंबर रोड। आ, आ, और घर का नंबर है तेईस।
आ, नहीं नहीं, ए, एक मिनट एक मिनट सुनो, तुम अपनी माँ से कहना कि कल शाम मैं तुम्हारे घर पर आऊंगी और साथ में अपने गधे बेटे को भी लाऊंगी।
वैसे आप पूछ क्यों रही हैं? आ, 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 aunty.
Okay, bye bye, see you.
ये आपने क्या किया माँ? आप क्यों कल उसके घर जाना चाहती हैं?
शिकायत करने।
आपने बिल्कुल सही कहा आपा, बच्चे भला शादी ब्याह की बात क्यों करेंगे? हमारी भी तो कोई जिम्मेदारी बनती है।
सही कह रही हैं माँ। <laughs> आजकल की जनरेशन का दिमाग तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, पता नहीं कब क्या कर बैठते हैं। आंटी लीजिए।
Thank you.
<laughs>
<laughs> मुझे भी इसी बात का डर है, इसलिए तो मैं आपके पास shaan और रिया की शादी का प्रपोजल लेकर आई हूँ।
Thank you.
हाँ अल्हम्दुलिल्लाह।
क्या क्या हुआ? अरे आराम से बेटा, आराम से।
माँ, ये आप क्या बोल रही हैं? हमारी ऐसी तो कोई बात नहीं हुई थी।
नहीं थी, पर मैं अभी ऐसा कह रही हूँ। तुझे क्या परेशानी है? तूने ही तो कहा था ना कि जिसे मैं पसंद करूंगी तो उसी से शादी करेगा। रिया बेटी मुझे बहुत पसंद है, इसलिए तू इसी से शादी कर ले।
माँ, क्यों ऑकवर्ड सीन क्रिएट कर रही हो? हम पहली बार इनके घर आए हैं, आप क्या कर रही हैं?
कोई मतलब निकालने की जरूरत नहीं है। तू इसे पसंद करता है, ये बात तो सच है ना? जो लड़की मुसीबत के समय सबसे पहले तुझे याद करती है और जिसके बुलाने पर तू सारी मीटिंग्स छोड़कर उसकी मदद के लिए जाता है, तू उससे शादी नहीं करेगा तो किससे करेगा? <laughs> क्या कहती हैं आप?
इस शादी के लिए मैं हम्म
हम्म?
राजी हूँ।
अरे डबल अल्हम्दुलिल्लाह। लीजिए लीजिए, मुंह मीठा कीजिए। अरे दूल्हे मियाँ, लो लो मिठाई लो।
नहीं नहीं, अभी नहीं, पहले अंगूठी पहना दूं उसके बाद।
नहीं नहीं, thanks.
shaan, ये ले बेटा, ये अंगूठी रिया को पहना दे। हम्म, क्या हुआ? ऐसे बुत बना क्यों बैठा है तू? हम्म, शायरी सुन सकता है पर अंगूठी नहीं पहना सकता, गधा कहीं का।
हम्म
उफ, उठ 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 उठ।
आओ बेटा, यहाँ बैठो। हम्म
दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी लग रही है।
रिया बेटी, हाथ आगे करो। नहीं नहीं, मेरी तरफ नहीं, उसकी तरफ। ए गधे। हम्म,
हम्म।
आपकी चाय रेडी है।
हाँ अभी आता हूं। हेलो, तुम्हें विश्वास है? अच्छा ठीक है, मैं अभी वहां आता हूं।
कहाँ जा रहे हैं? आज तो आपका ऑफ डे है ना?
ऑफ डे है, पर फिर भी मुझे जाना होगा, वरना वह हाथ नहीं आएगा।
बिना किसी प्रोटेक्शन के जाएंगे?
अरेंजमेंट करने गया तो शायद बहुत देर हो जाएगी।
SHAAN को इन्फॉर्म कीजिए।
<laughs> तुम फिक्र मत करो, मैं अपना ख्याल रखूंगा।
कहाँ जा रहे हैं ये तो बताते जाइए।
गौरीपुर।
खबरदार, एक कदम भी आगे बढ़ाया तो जान से मार डालूंगी। मेरा बेटा मिजान तीन महीनों के बाद मेरे पास लौट आया है। आप लोगों के लिए मैं अपने बेटे मिजान को खोना नहीं चाहती, हरगिज़ नहीं।
आप मेरी बात सुनिए माँ जी।
मैं कुछ भी सुनना नहीं चाहती, आप चले जाइए।
माँ जी समझने की कोशिश कीजिए, आपका बेटा कई दिनों तक इंसानों की तस्करी करने वालों के पास कैद था। अगर आपका बेटा उनके बारे में हमें कुछ बता सके तो माँ जी शायद हम इस पूरे गिरोह को पकड़ पाएंगे। क्या आप नहीं चाहते कि जिस तरह आपका मिजान आपके पास लौट आया है, बाकी बच्चे भी अपनी मां के पास लौट जाएं और उन जल्लादों को सजा मिले? डरो मत बेटा, मैं सरकारी आदमी हूं। अच्छा, उनका कैंप कहां है बता सकते हो? वो तुम लोगों को कैसे ले गए थे?
एक बड़ी सी नाव में समुंदर से तीन दिन का सफर है।
तुम कितने लोग थे वहां
करीब चौरासी लोग होंगे। नाव से उतरने के बाद जहां ले गए वहां पचास लोग और थे।
और वहां क्या हुआ?
इंसान के फेफड़े, किडनी, आंखें सब निकाल लेते और लाशों को फेंक देते। मेरी भी किडनी निकाल ली उन लोगों ने। मैं मौका देखकर वहां से भाग आया। कुछ नए लोगों को छोड़कर वो नाव वापस जा रही थी तो मैं उसी में बैठकर भाग आया। तीन चार दिन बिना खाए पिए उसी नाव में छुपा बैठा था। उसके बाद नाव बांग्लादेश पहुंची तो मैं उसमें से उतर गया।
तुम बहुत बहादुर लड़के हो मिजान। इस देश को तुम जैसे बहादुर नौजवानों की जरूरत है। अच्छा जरा बताओ कि वहां तस्करी गैंग में कुल कितने लोग मौजूद थे?
बता नहीं पाऊंगा।
अच्छी तरह से याद करो मिजान,
कोई भी आदमी दोबारा दिखता नहीं है। कुछ आते हैं तो कुछ जाते हैं। कुछ लोग बंगाली थे, कुछ लोग विदेशी थे। किस भाषा में बात करते थे मुझे समझ नहीं आता था।
जरा ठीक से याद करके बताओ, वहां पर कभी किसी ने किसी का नाम लिया था?
डेविड, उनकी बात सुनकर लगता था कि वही आदमी लोगों की सप्लाई करता है।
डेविड।
सर,
बांग्लादेश में ह्यूमन ट्रैफिकिंग का नेटवर्क कौन चला रहा है मैं जान गया हूं। उसका नाम है डेविड। और भी बहुत सी जरूरी बात मैं उसके बारे में जान गया हूं।
मैं इमरजेंसी मीटिंग अरेंज करता हूं, आप जल्द से जल्द आ जाइए।
Okay, thank you. Ratan, ये तुम क्या कर रहे हो? मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि गाड़ी चलाते हुए मोबाइल का इस्तेमाल मत करना।
Sorry sir.
बेवकूफ कहीं का। अरे रतन, ये ये तुम क्या कर रहे हो? रतन छोड़ो, छोड़ो, ए, ए, छोड़ो, ए, रतन छोड़ो, ए, ए, रतन, रतन।
Control room, Asad Chaudhary sir का चितागोंग हाईवे पर किसी ने खून कर दिया है।
Richter mike one two four control over.
आप लोग इमीडिएटली चारों तरफ फैल जाइए। ओवर।
किसी भी हाल में खूनी बचकर भागने ना पाए, चाहे कुछ भी हो जाए उसे पकड़ना ही होगा।
एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग कमेटी के चीफ और फ्रीडम फाइटर असद चौधरी को कुछ आतंकवादियों ने मार डाला। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सूत्रों से पता चला है कि ढाका चितागोंग हाईवे पे आतंकवादियों के द्वारा उन पर हमला किया गया है।
देखिए, देश के लोग और हम चाहते हैं कि आतंकवादियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करके उन्हें सजा दी जाए।
दर्शकों से बता दूं कि अब हम असद चौधरी के घर वालों से मिलकर उनकी प्रतिक्रिया जानेंगे।
मेरे अब्बू एक फ्रीडम फाइटर वीर थे। उन्होंने पूरा जीवन देश की सेवा में लगा दिया। आज उसी देश की जमीन पे आतंकवादियों ने उन्हें दिन दहाड़े मार डाला। मैं अपने अब्बू जैसे कई हजार देश प्रेमियों की कसम खाकर कहती हूँ, उन आतंकवादियों को पकड़ के टुकड़े टुकड़े करके इस देश को बदनामी से बचाना चाहिए।
Attention, honour guard, सावधान, ऑनर गार्ड, आजादी के वीर सेनानी असद चौधरी को राष्ट्र सलामी दी जाती है। राष्ट्र सलाम। ऑनर गार्ड, सलामी के लिए तैयार। Honour guard fire.
This is not acceptable. इतनी प्रोटेक्शन, इतनी सिक्योरिटी के बावजूद भी हम असद चौधरी की जान बचाने में सफल नहीं हो पाए। जनता हम पर भरोसा कैसे करेगी?
सर, हमारे हाथ में कुछ नहीं था। असद सर को यह खबर मिली थी कि मिजान नाम का एक लड़का मानव तस्करी वालों के गैंग से बचकर भाग गया है। ये सुनते ही वो हम में से किसी को बिना कुछ बताए अकेले उससे मिलने के लिए निकल गए।
वो लड़का अभी कहां है?
सर, हमें पता चला है कि कल रात उनके घर में आग लगने की वजह से वो लड़का और उसकी मां उसी वक्त जलकर मर गए।
What?
Sir
sir, ये जो हथियार देख रहे हैं, इसी हथियार से कैदी ने पहले मिलन को भी मारा था और इसी हथियार से असद सर को भी मारा उसने। इस बात से साफ जाहिर है कि दोनों खून के पीछे वॉस्को ग्रुप का हाथ है।
इस वॉस्को ग्रुप के लिए जो लोग काम करते हैं, क्या हम अब तक उनके बारे में कुछ भी नहीं जान पाए?
सर, असद सर की मौत के ठीक पहले उन्होंने उस गैंग लीडर का नाम मुझे बताया था।
Really?
Yes sir.
क्या नाम है?
Sir David.
Sir, ये डेविड ही मलेशिया में मानव तस्करी का पूरा नेटवर्क कंट्रोल करता है।
सर, मलेशिया और थाईलैंड के क्राइम ब्रांच से हमें यह पता चला है कि उनके अंडरवर्ल्ड में डेविड के नाम का बहुत दबदबा है।
क्या हम उसे ट्रेस कर पाए?
नहीं sir.
I want David immediately.
Sir, कोशिश जारी है।
मैं ये बात नहीं सुनना चाहता। हमारे सभी सोर्स को काम पर लगा दीजिए और डेविड को ट्रेस करने की कोशिश कीजिए।
Yes sir.
Shaan, तुम अपनी टास्क फोर्स के साथ फील्ड में जाओ।
sir, sure sir.
Hello, night patrolling reporting.
इंसाफ चाहिए, इंसाफ चाहिए। असद चौधरी के खूनी को सजा दो। इंसाफ चाहिए, इंसाफ चाहिए।
हमारे सवालों का जवाब दीजिए sir.
No more question please.
Zero one पर kilo one, Ramna one special one.
हाँ फरमान बोलो। अभी पॉसिबल नहीं है फरमान, मैं एक इंपॉर्टेंट काम कर रहा हूं। बोलो क्या हुआ? स्ट्रेंज, डी सी वहां क्या कर रहे हैं? अच्छा लोकेशन बताओ मुझे। हम्म अच्छा, you guys carry on, मैं चलता हूँ।
ओके ठीक है।
ठीक है
जरा देख तो कौन आया है।
भाईजान आए हैं, बहुत उदास हैं।
आज दोपहर मशहूर गायिका आफरीन सिकदार और उनकी बेटी रिया सिकदार की लाश को उनके शेखर टेक के मकान से अदापर स्टेशन के इंस्पेक्टर shaan ने बरामद की है। उनका खून किसने किया ये अब तक पता नहीं चला।
shaan, shaan, दरवाजा खोल बेटा, दरवाजा खोल। shaan, दरवाजा खोल बेटा। shaan, प्लीज मुझे बचा लीजिए। दरवाजा खोल बेटा, दरवाजा खोल। मुझसे बात कर बेटा, मुझसे बात कर, ऐसे चुप मत रह बेटा। shaan.
मिसेज आफरीन सिकदार के पेट की बाईं तरफ चाकू से वार होने की वजह से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हुई और उनकी जान चली गई। लेकिन मिस रिया सिकदार के शरीर पर अनगिनत जख्मों के निशान हैं। खूनी ने उनकी पसलियों पर कई बार चाकू से वार किया और बड़ी बेरहमी से उनका कत्ल कर दिया। मिसेज आफरीन सिकदार के पेट की बाईं तरफ चाकू से वार होने की वजह से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हुई और उनकी जान चली गई। लेकिन मिस रिया सिकदार के शरीर पर अनगिनत जख्मों के निशान हैं। खूनी ने उनकी पसलियों पर कई बार चाकू से वार किया और बड़ी बेरहमी से उनका कत्ल कर दिया।
रिया के घर में एक और आदमी रहता था, उसका नाम मतीन था। वारदात वाले दिन से वो भी लापता है। वो कहाँ है? Any news?
Sir, मुझे लगता है उसे किडनैप कर लिया है।
सर, मुझे ऐसा लगता है कि मतीन ने खूनियों को देख लिया था। क्वाइट पॉसिबल कि उन्हें फॉलो करते हुए वो पकड़ा गया।
आपके लगने से काम नहीं चलेगा फहद साहब, इस वक्त हमें एविडेंस चाहिए।
सर, आफरीन बेगम के मोबाइल से हीरा मोतीन का नंबर मिला है। रिंग जा रही है पर उठा नहीं रहा है।
रोजी, तुमने नंबर ट्रेस कर लिया?
सर, मैं कोशिश कर रही हूँ।
कोशिश कर रही हो?
कोशिश कर रही हो? आप सब मिलकर बस कोशिश ही कर रहे हो।
अगर तुमसे नहीं हो पा रहा तो नेटवर्क ऑपरेटर की हेल्प ले लो। जो करना जल्दी करो।
जी सर।
रिया और उसकी मां का खून करने का कॉमन मोटिव बस एक आदमी का हो सकता है, सीडी सुमन। सीडी सुमन को ट्रेस कर पाया नहीं? फरमान तुम्हारे जितने भी सोर्स हैं उन सबको काम पे लगा दो।
सर,
मुझे बस रिजल्ट्स चाहिए।
Yes sir.
Sir sir sir, ये मतीन का नंबर ट्रैक हो गया है और ये नंबर फिलहाल आशुलिया के किसी स्टील फैक्ट्री में दिख रहा है।
मुझे लोकेशन अभी कभी भेजो।
जी सर।
तुम और जॉन मेरे साथ चलो, जल्दी गाड़ी निकालो।
Okay sir.
तुम यहां रहकर रोजी की हेल्प करोगे। Okay, come on.
Sir, Mateen का मोबाइल मिल गया है।
सर को फोन करता हूं।
ओए।
उठ। तेरी इतनी हिम्मत, तू जासूसी करेगा, फॉलो करेगा।
नहीं।
जिंदगी प्यारी नहीं है ना, तो मर।
संभाल के रखो सर।
ले चलो, लाश का कोई निशान नहीं बचना चाहिए।
सर, सीडी सुमन को ट्रेस कर लिया है।
Target in.
Sir, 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 मैंने कुछ नहीं किया सर, मेरी कोई गलती नहीं है सर, मुझे छोड़ दीजिए सर, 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 सर,
ले जाओ।
जी सर।
सर,
ए, चल
हे,
सर मुझे छोड़ दीजिए सर, मेरी कोई गलती नहीं है सर, प्लीज मुझे छोड़ दीजिए।
चल चल इधर, चुपचाप रह। चल। गलती नहीं की तो फिर भागा क्यों?
वो लोग मुझे मार डालेंगे सर, मुझे जान से मार देंगे सर, मुझे मत ले चलिए सर, मुझे छोड़ दीजिए सर, सर मुझे छोड़ दीजिए, मुझे जाने दीजिए सर, सर क्या करें सर, छोड़िए ना सर, सर, सर मुझे छोड़ दीजिए, मुझे जाने दीजिए सर।
चुपचाप चल। ए, ए, चल चौकन्ने रहना। चल। सीडी सुमन रिया और उसकी माँ के खून का इकलौता सस्पेक्ट है। चुपचाप।
सर, सुमन मर गया है। उसके पास से ये मोबाइल मिला है।
लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेजो।
Okay sir.
हम सब मिलकर भी सीडी सुमन को आखिर बचा नहीं पाए। Very disappointing. पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि असद सर को जिस स्टाइल से या जिस हथियार से मारा गया, सीडी सुमन को भी उसी स्टाइल से उसी हथियार से मारा गया। हम सीडी सुमन को क्यों ढूंढ रहे थे? क्योंकि रिया और उसकी मां के खून के लिए हम सीडी सुमन पर शक कर रहे थे, लेकिन हमें से किसी को यह नहीं पता था कि असद सर के खून के साथ भी सीडी सुमन का कोई कनेक्शन हो सकता है। The fact is, David कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था। उसने सीडी सुमन के मुंह से कोई राज की बात निकल पाती उससे पहले उसे खत्म कर डाला। लेकिन अब सवाल यह है कि रिया और उसकी मां के साथ डेविड की क्या दुश्मनी थी?
सर, उस दिन सुमन ने जिसे कांटेक्ट किया था, या तो वो लोग सप्लायर्स हैं, वेंडर्स हैं या बिजनेस पार्टनर्स। पर ये दोनों नंबर्स नए हैं, इन्हें पहले कभी सुमन ने कांटेक्ट नहीं किया। और इंटरेस्टिंग ये बात है कि असद चौधरी और रिया मैडम का जब खून किया गया तब ये दोनों नंबर आसपास थे।
इन दो नंबर्स की डिटेल्स मिल सकती है मुझे?
सर, एक नंबर अनट्रेसेबल है, रिकॉर्ड में इस नंबर का मालिक मर चुका है और एक नंबर फिलहाल एक्टिव है गोलामारी थाने के पास।
हम्म रोजी, तुम इस नंबर की बी पार्टी निकालो।
जी सर।
अगर बी पार्टी डिपेंडेबल नहीं है तो सी पार्टी निकालो।
Okay sir.
जल्दी करो।
सर, बी पार्टी में एक चेयरमैन का नंबर मिला है, इसका नाम है लाला चौधरी। इन्फॉर्मेशन देखकर लग रहा है नाम और पता सब सही है।
गुड। फहद, लाला चौधरी को कॉल करो।
सर, मैं फोन करूं क्या?
हेलो, कौन बोल रहा है?
मैं फरमान बोल रहा हूँ, पहचाना क्या?
नहीं, नहीं पहचाना।
अरे बाप रे, ये आप क्या कह रहे हैं? आप क्या मुझे भूल गए? पिछले साल आपके साथ इलेक्शन कैंपिंग में था और इलेक्शन में जीतने के बाद आपने और मैंने चाय की टपरी में बैठकर चाय पी थी और उसके बाद आपको मिठाई भी खिलाई।
हाँ हाँ, याद आ गया, याद आ गया फरमान भाई, इतने दिनों बाद याद किया। अरे कैसे हैं आप? आइए ना एक दिन मिलकर चाय पीते हैं।
हाँ, मुझे भी आपकी बहुत याद आती है। चलिए दो दिन बाद आता हूँ।
अरे हाँ हाँ, फोन करके आना।
आने से पहले फोन करूंगा। अल्लाह हाफिज, ख्याल रखिए। <laughs> Sir complete.
Good everyone, operation आज रात ही होगा। ओके?
हाँ?
मैं सोचती हूँ पल पल, तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ हर पल। तुम बहुत पसंद हो मुझे, वजह मत पूछना, मालूम नहीं मुझे। ख्वाहिश इतनी है कि कुछ ऐसा मेरा नसीब हो, वक्त चाहे जैसा भी हो, बस तू मेरे करीब हो। जो है मेरे दिल में, क्या मैं भी हूँ तुम्हारे दिल में?
Hey, stop the car. गाड़ी रोको। चुप।
इतनी देर कर दी तुमने, पता है मैं कब से खड़ी हूँ यहाँ पर। <laughs> चलो।
कहाँ?
मेरी पसंद की जगह पर, जहां रहेंगे तुम, मैं और हमारी मोहब्बत। आओ। <laughs> जिस दिन से जानने लगी हूँ कि प्यार क्या होता है, मोहब्बत क्या होती है, उस दिन से मैंने बस तुम्हें ही चाहा है। पूरी दुनिया के लिए शायद तुम एक मामूली इंसान हो, लेकिन मेरे लिए मेरी पूरी दुनिया हो तुम।
मैं तुम्हारे पास ही हूँ।
मैं तुम्हें कहीं जाने नहीं दूंगा रिया।
सर, सर मैं ये कहना चाहता हूं कि हमें ढाका वापस जाना चाहिए। आप थोड़ा आराम कीजिए, अपने मन को शांत कीजिए। कुछ दिन बाद हम वापस आएंगे।
नहीं फरमान, अब पीछे जाने का कोई रास्ता नहीं है। आज रात ही हमें गोलामारी पहुंचना होगा, वो जगह खतरनाक है।
सर, गोलामारी लोकल थाने को खबर दे दी गई है। वो लोग ऑपरेशन के दौरान हमारे साथ ही रहेंगे।
गुड, चलो चले।
Yes sir.
किस तरफ?
सर मैं बुलाऊं?
हम्म
अरे ओ चेयरमैन साहब, ओ लाला भाई,
कौन है?
मैं फरमान।
आ, अल्लाह अल्लाह अल्लाह।
चेयरमैन साहब, लाला भाई, आप डरिए मत, हम सब पुलिस हैं, बहुत जरूरी काम से आपके पास आए हैं। सर
हम्म
फारूक मियां, ये तो हमारे फारूक का नंबर है।
आ, आप फारूक का घर जानते हैं?
हाँ बेशक जानता हूं।
क्या आप हमें उसका घर बताएंगे
हाँ जरूर बताऊंगा।
प्लीज हमारे साथ चलिए, आइए।
हाँ चलो चलो।
प्लीज?
चेयरमैन साहब,
फारूक बेटा, फारूक, मैं तेरा चेयरमैन चाचा हूं। फारूक, ओ फारूक बेटा, फारूक, फारूक बेटा दरवाजा खोल।
है पुलिस, बंदूक नीचे कर। कहा ना, बंदूक नीचे कर, नहीं तो इसकी गर्दन उड़ा दूंगा। नीचे कर बंदूक। अपने चमचों से भी बोल, बंदूक नीचे रखो।
रिलैक्स।
मुझे जाने दो, वरना गला काट दूंगा।
एवरीवन, नीचे रख दो।
समय बर्बाद मत करो, हट जाओ मेरे रास्ते से।
मुझे छोड़ दीजिए।
रिलैक्स,
है पुलिस, एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाना।
रिलैक्स।
मैंने कहा वहीं रुक जाओ, नहीं तो इसकी गर्दन काट दूंगा। रुक जाओ। ए! ए!
रुको, शूट मत करो, मुझे वो जिंदा चाहिए। ए! ए, रुक! ए!
बोल बोल, बहुत एक्टिंग हो गई।
मुझे मत मारो ऑफिसर, मत मारो मुझे।
अभी और डायलॉग सुनने का मूड नहीं है।
अब मैं कुछ नहीं जानता, कुछ नहीं जानता।
आखिरी बार बोल रहा हूं, बोल।
आ, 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 बताता हूं, बताता हूं, बताता हूं।
डेविड कहाँ है?
सर, डेविड को पकड़ना मुमकिन नहीं है सर। आप लोगों को अगर डेविड को पकड़ने का एक रास्ता पता है तो, तो, तो डेविड को बचकर भागने के सौ रास्ते पता है।
बता, डेविड को ट्रैक कैसे किया जाए?
बाबुल नाम का एक आदमी है, वो बॉर्डर के बॉर्डर के जरिए लोगों को बाहर भेजता है। उसको पकड़ लिया तो सब पता चल जाएगा सर। मुझे छोड़ दीजिए सर, मुझे जाने दीजिए सर।
ये क्या कह रहे हो? परमिशन के बिना पड़ोसी देश में ऑपरेशन कैसे चलाओगे? Are you out of your mind?
Please sir, I beg you.
तुम अच्छी तरह जानते हो shaan कि बिना एक्स्ट्रेडिशन ऑर्डर के पड़ोसी मुल्क में जाकर डेविड को पकड़ना नामुमकिन है। तुम क्या चाहते हो कि तुम्हारी इस बेवकूफी की वजह से दोनों देशों के बीच भाईचारे का जो संबंध है?
लेकिन सर मैं वो।
लेकिन वेकिन कुछ नहीं। मैं चाहता हूं कि तुम फोन रखने के बाद यूनिट और फारूक को लेकर जल्दी ढाका वापस आ जाओ। It's an order.
Yes sir. Sir एक रिक्वेस्ट है, मत रोकिए मुझे। मैंने जो इस केस के पीछे इतने दिन मेहनत की है उसकी खातिर मत रोकिए मुझे।
लगता है तुमने मेरी बात ना तो सुनी ना समझी। मैंने कहा मेरे हाथ बंधे हैं।
समझ गया सर, thank you sir.
सर, अब हम क्या करेंगे?
सुअर की औलाद, अगर इस बार तूने बीस लोगों को नहीं भेजा ना तो बॉस क्या करेंगे पता है? कीमा बना देंगे, वो भी छुरी से नहीं मशीन से बनाएंगे और हड्डी भेज देंगे खाद की मिल में। सिर्फ मेरे साथ ही नहीं तुम्हारे साथ भी ऐसा करेंगे। कहां से लेकर आएगा मुझे पता नहीं है। तीन आदमियों का इंतजाम कर, जरूरत पड़े तो अपने साले को ले आ, अपनी बुआ के बेटे को ला, मौसी के बेटे को ला, बस ले आ।
उस्ताद!
नहीं उस्ताद।
एक खुशखबरी है।
क्या खबर है?
इंतजाम हो गया है, एक साथ चार आदमी मिले हैं।
क्या कहा? कैसे मिला? कहां से मिला?
मैं नहीं लाया, वो लोग खुद ही यहाँ पर आए हैं। लगता है कुछ कांड करके आए हैं।
अरे ऐसे ही आदमी तो चाहिए मुझे जिसका घर परिवार ना हो, खोज खबर लेने वाला कोई ना हो। अरे तू खड़ा क्यों है? उसको बुला जल्दी, कहाँ छोड़ आया?
अरे भाई लोग बाहर मत रहो, अंदर आ जाओ, उस्ताद आपको बुला रहे हैं।
हट नालायक, मुझे चाहिए चार लोग और यहाँ है एक दो तीन, तीन लोग, बाकी का चौथा कहाँ है?
आतंकवादियों के बम हमले के बाद से ए सी SHAAN और उनके तीन सहकर्मी लापता हैं।
ए सी SHAAN की गाड़ी नदी के किनारे बरामद हुई, पर उसमें किसी की लाश नहीं मिली।
ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि लापता लोगों में से कोई भी जिंदा नहीं बचा।
माशाअल्लाह, क्या हट्टा कट्टा जवान है। क्यों, कसरत वगैरह करता है क्या?
करता था, केस होने के बाद से अब नहीं करता।
क्या मर्डर केस?
चावल का ऑर्डर मिला था, पचास हजार के चावल दिए थे, पैसे नहीं दिए, घोप दिया। अल्लाह को प्यारा हो गया।
बाप रे बाप, नाभि से लेके गले तक तेरा कलेजा है भाई। शेर की औलाद है। किस देश में जाना चाहता है?
मलेशिया।
तो चार लोग ही है ना?
सर, मैं सिंगापुर जाना चाहता हूँ।
तू किस देश में जाना चाहता है?
मैं कुवैत जाना चाहता हूँ।
नसीब ने साथ दिया तो सऊदी जाना चाहता हूँ।
वो तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पच्चीस हजार रुपए लगेंगे।
हाँ? ये क्या कह रहे हैं सर? इतना पैसा मैं कहाँ से लाऊंगा? कुल मिला के मेरे पास ग्यारह हजार की चिल्लर होगी।
मैं गाय बेचकर आठ हजार लाया हूँ।
इतने कम पैसों में विदेश नहीं भेज सकता। आठ दस हजार में कैसे जाओगे विदेश? नहीं हो पाएगा।
अरे चाचा, अगर पैसे होते तो खुद इंतजाम करके नहीं चले जाते, आपके पास क्यों आते झक मराने के लिए? फालतू बातें करता है।
ब्रेक लगा, ब्रेक लगा, इधर आ।
क्या हो गया?
देख, मेरा दिल बहुत कमजोर है, मैं किसी की तकलीफ नहीं देख सकता। इनके पास जितने पैसे हैं ले ले, मैं इन्हें भेज दूंगा। कोई दिक्कत हुई तो मैं देख लूंगा। सारी तैयारी कर लो, आज रात को ही रवाना करना है। आ जाओ, आ जाओ।
ओए, हे, खड़ा क्यों है? हे, चुपचाप चुपचाप नीचे बैठ। ओ,
चल इसे खोल।
क्यों चाचा, मलेशिया के गटर से लेके जाने वाले हो?
इस बार तो गटर के रास्ते ही जा। किसी ने दिए चार हजार, किसी ने दिए छह हजार।
उस्ताद, कोई दिक्कत नहीं है, जल्दी अंदर आ जाइए।
हट,
ये तो कब्र का रास्ता लग रहा है।
कोई दिक्कत नहीं है, संभल कर।
चल ला मशाल दे। है सब लोग जल्दी उतरो,
बिस्मिल्लाह करते हुए मैं पहले जाता हूं।
जल्दी जल्दी, फास्ट फास्ट।
आ रहा हूँ, इंजन थोड़ी लगा है पीछे।
जब्बार, गटर गटर का मुंह ठीक से बंद कर दे।
संभल कर।
ए, आग बुझा के आओ। सब ठीक है ना?
जी उस्ताद।
आओ आओ आओ, बैठो।
अरे चलना जल्दी कर, जल्दी जल्दी।
चलो चलो चढ़ो। मेरी बात सब लोग ध्यान से सुन लो। ये है हमारे रहने के लिए टेम्परेरी कैंप। यहाँ पर रहने और खाने की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है?
मैंने तो कुवैत जाने के पैसे दिए थे।
मेरी बात पूरी नहीं हुई, बीच में मत बोलो। जब मेरी बात खत्म होगी उसके बाद बोलना। और तुम सबको मैं एक साथ विदेश नहीं भेज सकता, हर हफ्ते दो या तीन लोगों को ही भेजूंगा। जब तक तुम्हारी बारी नहीं आ जाती तब तक यहाँ पर रहो, खाओ और घूमो, यहाँ कोई दिक्कत नहीं है।
ऐसी तो कोई बात नहीं हुई थी।
क्यों रे मुकलेश, तू खड़ा क्यों है? इसकी औकात ठिकाने लगा जरा। ओए ब्रेक, वो डर गया है, रुक जा। यहाँ रहने के लिए तीन शर्तें माननी होंगी। तीन शर्तों में से एक शर्त क्या है पता है? ये जो बाउंड्री वॉल है इसके बाहर कोई भी नहीं जाएगा, समझ गए? और दूसरी बात, कोई किसी से झगड़ा नहीं करेगा। और सबसे अंतिम बात, यहाँ पर जो भी हमारे लोग हैं उनकी मर्जी के खिलाफ कोई भी कुछ नहीं करेगा। हमारी मर्जी के हिसाब से ही तुम लोगों को यहाँ पर रहना होगा। और मुकलेश, कौन कहाँ पर रहेगा उसका बंदोबस्त कर दो। अगर कोई दिक्कत होगी तो मुझे बताना।
ठीक है, आ जाओ तुम लोग, चलो मेरे साथ आओ। अरे क्या कर रहे हो, आ जाओ मेरे साथ।
चलो जल्दी।
ए, सब लोग लाइन से आओ, एक एक करके। चल दे, जा।
मुझे ज्यादा दो ना।
ए, तू इधर आ।
ये लीजिए,
अबे मुझे क्यों दिया?
खाइए खाइए।
ए, तू इधर आ।
आपको देखकर मुझे बहुत तकलीफ हो रही है। भाभी ने कितने दिनों से देखभाल नहीं की होगी।
बीवी कैसे देखभाल करेगी? हाँ, मैं तो पूरे साल काम की वजह से भटकता रहता हूँ।
अच्छा भाईजान, आपके बच्चे कितने हैं?
मेरे दो बच्चे हैं और एक आने वाला है।
भाईजान बुरा ना माने तो एक बात कहूं?
बोलो।
आप तो पूरे साल घर से दूर रहते हैं, जो आ रहा है वो क्या आप ही का है?
ए, मेरे साथ मस्खरी कर रहा है?
अब भाईजान गुस्सा क्यों कर रहे हैं? बिल्किस भाभी जैसी कोई हो ही नहीं सकती।
हाँ। <laughs> हाँ? ए बेटा ए, तुझे मेरी बीवी का नाम कैसे पता चला?
बच्चों के भी नाम जानता हूं, शिवली, सुजान, सभी को पकड़ के ले आए हैं।
हाँ? ए, तू क्या कह रहा है? उनके साथ क्या करेगा?
तुम लोग जो करते हो, किडनी, लीवर, आंखें सब बेच डालेंगे।
हाँ भाई, भाई आप कौन हैं?
ए, खाने में देर मत करो, जल्दी खाना खाओ।
तुम लोगों की एंटी पार्टी ने हम लोगों के धंधे की वाट लगाई है, इसीलिए देखने आए थे कि तुम लोग काम कैसे करते हो।
हाँ? हाँ। भाई, भाई मैं पापी पेट के लिए ये काम करता हूँ। आप मेरे बीवी बच्चों को छोड़ दो भाई, उन्हें छोड़ दो भाई, छोड़ दो।
छोड़ दूंगा, लेकिन एक मदद करनी होगी।
ए, जल्दी आओ, जल्दी आओ, तू उधर बैठ जा, चल उधर जा, जा।
भाई मैं करूंगा भाई।
डेविड कहाँ रहता है?
डेविड भाई, मैं ये नहीं कर पाऊंगा भाई, उन्हें पता चला तो मुझे मार डालेंगे।
तू हमारे बॉस को जानता है?
नहीं।
उधर देख, अगर कोई गड़बड़ की तो तुझे छह गज जमीन के नीचे गाड़ देगा।
हाँ भाई, आज रात ही पता करके आऊंगा, लेकिन आप मेरे बीवी बच्चों को कुछ मत करना भाई। ये अंडा आप ही खाइए भाई।
<laughs> अंडा बहुत अच्छा होता है ना, खाने से ताकत मिलती है।
जी भाई, मेरा भी ले लो भाई।
फ्रीज, आउट, चलो।
चलो निकलो निकलो निकलो, जल्दी जल्दी आ जाओ, जल्दी करो, जल्दी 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 आओ, चलो चल चल चलो जल्दी करो।
वाह, what a surprise! मुझसे मिलने के लिए आ गए इतनी दूर।
ताली मारो, welcome करो। क्यों रे? हम्म, पहचाना नहीं क्या? कौन मोतीन है? हम्म, कौन डेविड है? कभी कभी मैं भी कंफ्यूज हो जाता हूं। चुप क्यों है? शर्मा गई क्या? या फिर उस उस रिया के बारे में सोच रहा है? <laughs> तेरी हिम्मत कैसे हुई अकेले मेरे अड्डे में घुसने की? हम्म?
झुंड में तो कुत्ते आते हैं, शेर अकेला आता है।
शेर, तू शेर है। जानता है पिंजरे में कैद शेर और बंदर के बीच में कोई भी फर्क नहीं होता है। बहुत अफसोस हो रहा है मुझे तेरे लिए। इतना बड़ा ऑफिसर, कितना फेमस है तू, है ना? मेरे धंधे में सबकी कोई कीमत नहीं है। सबकी किडनी लिवर जिस दाम में बिकती है, तेरी भी उतनी ही दाम में बिकेगी, कोई दो पैसे ज्यादा नहीं देगा।
रिया ने क्या बिगाड़ा था तेरा?
रिया, रिया ने नहीं, तूने तूने बहुत कुछ बिगाड़ा है मेरा। आसद चौधरी को मारने के लिए दो बार अटैक किया मेरे लोगों ने, और हर बार तूने बचा लिया। मजबूर होकर मुझे ढाका आना पड़ा। और मेरी किस्मत तो देख, मेरी मुलाकात हो गई तेरे साथ। पहली फुर्सत में ही मैंने तुझसे तेरा मोबाइल फोन चुरा लिया, याद है ना तुझे? और तेरे पुलिस डिपार्टमेंट की सारी इंफॉर्मेशन मेरे हाथ लग गई। उस बेईमान मिलन को रास्ते से हटा दिया। उसके बाद खून किया तुम्हारी जान से भी ज्यादा प्यारे असद चौधरी का। उस दिन रिया की म्यूजिक रिकॉर्डिंग थी और उधर असद चौधरी की गोली से घायल हो गया अपना फारूक। मैं ट्रीटमेंट के लिए उसे रिया के खाली घर में ले गया और बस तभी।
कोई ना कोई झमेला तो होना ही है।
ठीक है ठीक है, मैं देखती हूँ, एक मिनट।
हाँ? आप?
नहीं नहीं
माँ? नहीं नहीं माँ, नहीं।
रिया,
माँ! तुम एक खूनी हो।
चुप। मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता था रिया, मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता था।
क्या बिगाड़ा था हमने तुम्हारा?
लिसन लिसन, हर एक इंसान की जिंदगी में कोई ना कोई सीक्रेट होता है which should never be revealed.
मेरे करीब मत आना, करीब मत आना। shaan, shaan.
क्या? shaan, shaan.
एक एक खून का हिसाब तुझे देना पड़ेगा।
हाँ? खून का हिसाब? हर साल हजारों लाखों लोग ये बाढ़ के पानी की तरह बहते हुए यहां तक आते हैं, समझा? और मैं उनके शरीर से वैल्यूएबल एसेट्स को निकालकर उनकी यूजलेस खाल को फेंक देता हूं। पता ये लोग कौन होते हैं? ये सब के सब जाहिल गंवार होते हैं। इस देश को ऐसे बेवकूफ लोगों की कोई जरूरत नहीं है। नहीं, मैं उन्हें यूटिलाइज करता हूं। उनकी किडनी, लिवर और बहुत कुछ। पता है कौन खरीदता है? वो लोग खरीदते हैं जो इस देश की तरक्की के लिए काम करते हैं, ह्यूमन सिविलाइजेशन की तरक्की के लिए। थोड़ा बहुत सैक्रिफाइस तो करना ही पड़ेगा ना shaan.
तुझे मैं छोड़ूंगा नहीं कमीने।
लिसन shaan, मैं बात सिर्फ उन्हीं की सुनता हूं जो मुझसे ज्यादा सुपीरियर होते हैं। और गेस कर इस रूम में ज्यादा पावरफुल कौन है? मी। बूम। हम्म, दामाद की थोड़ी खातिरदारी करो।
Yes boss.
रात ढलने दो, इसका जोश खत्म हो जाएगा और सुबह होते ही इसका लिवर, किडनी और दोनों आंखें।
shaan, shaan, डरपोक मरते हैं बार बार और बहादुर एक बार।
Hey!
Ah!
मैं तुझे इतनी आसानी से नहीं मारूंगा डेविड। तुझे सजा मिलेगी मेरे देश की जनता के सामने। तुम लोगों को एक एक करके दिखा दूंगा कि देश देश के साथ गद्दारी करने का अंजाम कितना खौफनाक होता है। आ! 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 मार! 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 मारना! आ! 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 तो जैसे लोग हमारे देश के टुकड़ों पे पलते हैं, अगर हमें पालना आता है तो मिटाना भी आता है। आ! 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 शेर को देखकर ताली नहीं बजाते, भाग जाते हैं। ले जाओ इसे।
आखिरकार गिरफ्तार हुआ international human trafficking Vasco group के बांग्लादेश ब्रांच का सबसे बड़ा मुजरिम David. Anti human trafficking committee के चीफ असद चौधरी, गायिका रिया सिकदार और उनकी मां के साथ साथ और कई कत्ल के आरोपी मतीन उर्फ डेविड को आज गिरफ्तार कर लिया गया और कानून के खिलाफ जाकर देश के बाहर अपना अभियान चलाने के आरोप में ए सी SHAAN को सस्पेंड कर दिया गया है।
सब।
बहुत छुट्टी मना ली। ज्वाइन कब कर रहे हो?
शायद अब मैं कभी ज्वाइन नहीं कर पाऊंगा। मेरा काम अब पूरा हुआ।
I am proud of you Shaan, I am proud of you. एक बात याद रखना, रुक जाने का मतलब खत्म होना नहीं है। प्लीज प्लीज, तुम जैसे जांबाज सिपाही की इस देश को बहुत जरूरत है, बहुत। Love you Shaan.